Hey guys welcome to HS TechZone. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यहां पर शोमी की उन अपडेट्स के बारे में इंडिया वाली जो लास्ट आपको अराउंड 15 से 20 दिन में देखने को मिली हैं। चाहे दोस्तों ये जो अपडेट MIUI 11 की हो चाहे MIUI 12 की हो, तो ये दोनों ही मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही दोस्तों आप सभी जानते हैं जो आजकल MIUI 12 और एंड्रॉयड 10 दोनों ही रोल आउट हो रहे हैं अलग अलग डिवाइसों के लिए, तो ये सभी आप सभी के लिए खुशखबरी की बात होती है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ लास्ट अपडेट्स की जो कुछ डिवाइसों के लिए आए हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास वाली नोट में बेल का आइकन आएगा, आप इस पर क्लिक करें ताकि आप सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल जाए। इसके अलावा दोस्तों जैसे ही कोई भी यहाँ पर अपडेट आता है ना, उसकी जो लिंक है वो मैं अपने टेलीग्राम के चैनल पर शेयर कर देता हूं और अपडेट की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिल जाती है, तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिए। यहां पर अराउंड साढ़े तीन हज़ार से ज़्यादा मेंबर हो चुके हैं। अब दोस्तों वीडियो शुरुआत करने से पहले आपने मुझे कमेंट में बताना है कि आपके पास इस समय कौन सा डिवाइस है और उसमें कौन सा जो MIUI version है वो रोल आउट हो रहा है। उसके अकॉर्डिंग आपके लिए बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियोस लेकर आने वाला हूँ कि आपको MIUI 12 कब मिलेगा और एंड्रॉयड 10 कब मिलने वाला है। तो आप जल्दी से अपना जो डिवाइस का नेम और MIUI version comment में लिख दीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों अपडेट्स के बारे में। अगर बात करते हैं यहाँ पर सबसे लेटेस्ट अपडेट की, तो यहाँ पर ये अपडेट आया है Redmi Note 7 और Redmi Note 7S के लिए, जो आया है यहाँ पर MIUI 11.0.3.0, जो एंड्रॉयड 10 पर बेस्ड है। और दोस्तों ये पब्लिक रिलीज़ हो गया है और ये 14 अगस्त को पब्लिक रिलीज़ हुआ है। अगर बात करते हैं यहाँ पर इस अपडेट के बारे में, तो इसका नाम है MIUI 11.0.3.0। ये STABLE रोम है 208 MB की और यहाँ पर आपको मिला है stable MIUI based on Android 10 और साथ में यहाँ पर आपको अगस्त 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच और जो आपके सिस्टम की सिक्योरिटी है उसे इंक्रीज़ कर दिया गया है। अब दोस्तों ये पब्लिक रोल आउट हो चुका है। अगर आपको ये अपडेट नहीं मिला है तो आप डाउनलोड लिंक से डाउनलोड करके भी मैनुअली फ्लैश कर सकते हैं। इसके लिए आप मेरी से पहले की वीडियो देख सकते हैं। अब बात करते हैं उससे पहले अपडेट की, तो यहाँ पर जिनके पास है Redmi 8 उनके लिए एक MIUI 11.0.1.0 का STABLE update रोल आउट होना स्टार्ट हो गया था 13 अगस्त से, जो एंड्रॉयड 10 पर बेस्ड है। अगर बात करते हैं इस अपडेट के बारे में, तो यहाँ पर ये आप नाम देख सकते हैं MIUI 11.0.1.0 और ये जो अपडेट का साइज़ था वो था 1.9 GB का। और यहाँ पर आपको मिला है stable MIUI based on Android 10 और उसके बाद में यहाँ पर आपको अगस्त 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच और जो आपके सिस्टम की सिक्योरिटी है उसे इंक्रीज़ कर दिया गया है। अभी दोस्तों ये जो अपडेट है ये केवल कुछ सिलेक्टेड यूजर को ही मिला है, लेकिन आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगा, आप चिंता मत कीजिए। इसकी डाउनलोड लिंक वगैरह है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पर पहले ही शेयर कर दी है मैंने। अगर बात करते हैं उससे पहले अपडेट की, तो उससे पहले अपडेट आया था यहाँ पर Redmi Note 9 के लिए, जो आया था MIUI 12 का update, MIUI 12.0.1.0, जो एक ग्लोबल STABLE update था और ये एंड्रॉयड 10 पर बेस्ड था। यहाँ पर दोस्तों जो इस अपडेट का साइज़ था वो था पाँच सौ अड़तीस एम बी तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 तो पहले ही था इस डिवाइस में, तो जो MIUI 12 के सारे के सारे फीचर्स आपको देखने को मिल गए थे। इस जो अपडेट का लिंक है वो भी मेरे टेलीग्राम के चैनल पर शेयर है, तो वहाँ से आप डाउनलोड करके इसे मैनुअली भी फ्लैश कर सकते हैं अगर ये आपको अभी अपडेट नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूँ यहाँ पर ये जो अपडेट है ये केवल अभी कुछ पायलट और कुछ सिलेक्टेड यूजर को ही देखने को मिला है। जब ये पार्शली रोल आउट हो जाएगा तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि भाई कब आपके लिए पार्शियल रोल आउट होना स्टार्ट हो गया है और कब ये पब्लिक रिलीज़ हो गया है। अगर बात करते हैं दोस्तों इससे पहले अपडेट की, तो इससे पहले जो अपडेट आया था Redmi Note 8 Pro के लिए, जो दोस्तों 11 अगस्त को पब्लिक रोल आउट हो गया था MIUI 12 का वर्जन। अगर दोस्तों आपके पास Redmi Note 8 Pro है तो आपको मिल गया होगा ये MIUI 12.0.1.0 जो एंड्रॉयड के ऊपर बेस्ड है और छः सौ इकतालीस एम बी की ये ओ टी ए रोम थी। और दोस्तों ये पब्लिक रिलीज़ हो गया, आप सभी के सभी यूजर को ये अपडेट प्राप्त हो गया होगा। अगर आपको अपडेट प्राप्त नहीं हुआ है तो आप इसे मैनुअली डाउनलोड करके भी फ्लैश कर लेंगे, यहाँ पर कोई एरर नहीं आने वाला है। लेकिन हाँ, जो फर्स्ट अपडेट होता है यहाँ पर, चाहे वो एंड्रॉयड 10 का हो चाहे MIUI 12 का हो, भाई उसमें आपको थोड़े बहुत बग्स तो देखने को मिलेंगे। तो भाई वो आपकी जिम्मेदारी रहने वाली है कि आपको अभी अपडेट करना है या फिर थोड़े समय का वेट करेंगे आप एक दो अपडेट का। अगर बात करते हैं उससे पहले अपडेट की, तो उससे पहले अपडेट आया था यहाँ पर पोको एफ वन के लिए, जो ग्लोबल स्टेबल अपडेट आया था MIUI 12.0.0.3 का, जो 10 अगस्त को रोल आउट होना स्टार्ट हो गया था। और दोस्तों ये जो अपडेट था, इस अपडेट का साइज था सात सौ नब्बे एम बी का। और दोस्तों मैं बता दूं यहाँ पर आपको मिला था जुलाई 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच और आपका जो सिस्टम की सिक्योरिटी है वो इंक्रीज़ कर दी गई थी। अगर बात करते हैं इस अपडेट के बारे में दोस्तों, ये केवल पायलट टेस्टर के लिए रोल आउट हुआ है। अभी जो स्टेबल अपडेट है या फिर पब्लिक के लिए बहुत ही जल्दी रोल आउट हो जाएगा। तो जैसे ही रोल आउट होगा तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। अब बात करते हैं इससे पहले अपडेट की, तो दोस्तों इससे पहले जो अपडेट आया था वो आया था पोको एक्स टू के लिए, जो आया था यहाँ पर MIUI 12.0.1.0 और ये 7 अगस्त को रोल आउट होना स्टार्ट हो गया था और ये एंड्रॉयड 10 पर बेस्ड था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट, यहाँ पर MIUI 12.0.1.0 Android 10 है और स्टेबल रोम आई थी ओ टी ए आठ सौ तेरह एम बी की। तो यहाँ पर जो आपको MIUI 12 मिल गया था और उसके सारे फीचर्स वगैरह देखने को मिल गए थे इंडिया में। अगर दोस्तों आपको ये अपडेट नहीं मिला है तो मैं आपको लिंक दे दूंगा। अगर आपके डिवाइस में है MIUI 11.0.11.0 तो उसके लिए आप O T A ROM download कर सकते हैं जो है आठ सौ तेरह एम बी की। जबकि अगर आप फुल रोम डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ये अराउंड दो जी बी की रहने वाली है। अगर बात करते हैं इससे पहले अपडेट की, तो इससे पहले जो अपडेट आया था Redmi Note 7S और Redmi Note 7 के लिए, ये था यहाँ पर MIUI 12 का। इससे पहले जो दोस्तों मैं ऊपर बताया था अपडेट के बारे में वो MIUI 11 की इन्फॉर्मेशन थी। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो अपडेट था ये रोल आउट हुआ था केवल पायलट टेस्टर के लिए। और यहाँ पर दोस्तों जो इस अपडेट का साइज था वो था यहाँ पर अराउंड छः सौ पैंतालीस एम बी का। और यहाँ पर आपको मिला था जुलाई 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच। इसके बाद में आपके सिस्टम की सिक्योरिटी उसे इंक्रीज़ कर दिया गया था। इसके अलावा जो आपके कैमरा में कुछ न्यू फीचर्स वगैरह दिए गए थे। अब दोस्तों ये जो रोम थी ना, ये केवल पायलट टेस्टर के लिए ही रोल आउट हुई थी। अभी जो इंडिया में बहुत ही जल्दी कुछ सिलेक्टेड यूजर और पार्शियल रोल आउट होने वाली है ये MIUI 12 की रोम। लेकिन फिलहाल जो आजकल एंड्रॉयड 10 मिल रहा है आप सभी को, आप उसको फ्लैश कर सकते हैं जब तक। यहाँ पर आपको अराउंड अगस्त के एंड तक ये सारे के सारे अपडेट्स आपके डिवाइस में मिल जाएंगे। अगर बात करते हैं उससे पहले अपडेट की, तो उससे पहले अपडेट आया था Redmi K20 के लिए, जो इंडिया STABLE UPDATE था, जो था यहाँ पर MIUI 12.0.3.0 का। ये इंडिया में थर्ड अपडेट था Redmi K20 के लिए, जो MIUI 12 का था। और जो इस अपडेट का साइज़ था वो था यहाँ पर अराउंड दो सौ पचहत्तर एम बी का। और यहाँ पर आपको जुलाई 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच और इसके अलावा आपकी सिस्टम की सिक्योरिटी है उसे इंक्रीज़ कर दिया गया था। अगर बात करते हैं उसके साथ में अपडेट के बाद में, तो यहाँ पर Redmi K20 Pro के लिए भी जो STABLE UPDATE आ गया था 28 जुलाई को ही, जो था MIUI 12.0.2.0 का, जो STABLE रोम थी 2.3 जी बी की। यहाँ पर आपको MIUI 12 वगैरह और इसके अन्य फीचर्स वगैरह सारे के सारे देखने को मिल गए थे। अगर बात करते हैं उससे पहले अपडेट की, यहाँ पर जो जिनके पास है redmi note 7 pro, उन्हें यहाँ पर जो मिला था MIUI 12.0.0.2 का अपडेट, जो केवल पायलट टेस्टर या फिर बीटा टेस्टर के लिए आया था। और ये जो अपडेट था ये 28 जुलाई को रोल आउट होना स्टार्ट हो गया था। और यहाँ पर आपको STABLE रोम मिली थी 2.1 जी बी की, और साथ में यहाँ पर जो आपको एंड्रॉयड 10 वगैरह मिल गया था। और जुलाई 2020 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच, उसके बाद में जो आपके सिस्टम की सिक्योरिटी वगैरह है वो इंक्रीज़ कर दी गई थी। दोस्तों ये जो अपडेट है ये केवल पायलट टेस्टर के लिए था। अब बहुत ही जल्दी इंडिया में इन जो डिवाइसों को अपडेट है वो मिलने वाला है पब्लिक रोल आउट। तो दोस्तों फिलहाल तो आज की इस वीडियो में ये थी पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट्स के बारे में जो आए हैं Xiaomi के डिवाइसेस के लिए। अगर दोस्तों आपको भी इनमें से कोई अपडेट नहीं मिला है तो आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। तो फिलहाल तो आज की इस वीडियो में ये थी इन्फॉर्मेशन। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका दिन शुभ रहे।